Hello friends, welcome to Gargi classes. Date आज की 8 अप्रैल 2021 और देख लेते हैं इंडियन एक्सप्रेस के एडिटोरियल और आइडिया पेज से इंपॉर्टेंट आर्टिकल जो अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। फर्स्ट आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे वो है ये एन ओपेक बॉन्ड। इसमें हम इलेक्टोरल रिफॉर्म से रिलेटेड और इलेक्टोरल बॉन्ड से रिलेटेड बात करेंगे। दूसरे इस आर्टिकल को आप कनेक्ट कर सकते हो जीएस पेपर 2 में जो इलेक्शन से रिलेटेड टॉपिक है ना, representation of the people act 1950 या 1951 वाला जो टॉपिक है जीएस पेपर 2 में, उससे कनेक्ट कर सकते हो। दूसरा आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे ये वाला old friends new world, Russia और इंडिया रिलेशनशिप को लेकर के आर्टिकल है और इसमें इसको आप कनेक्ट कर सकते हो जीएस पेपर 2 में India and its international relation वाला जो पॉइंट है उसमें, ठीक है। फिर हम इस, इस वाले आर्टिकल का भी थोड़ा सा जिस्ट लेंगे जिसमें एजुकेशन से रिलेटेड बात आ रही है कि पेंडेमिक के चलते कॉपी पेस्ट का कितना ज़्यादा ट्रेंड चलता हुआ आ गया, ऑनलाइन जो भी क्लासेस शुरू हुई, तो इसमें एजुकेशन को लेकर के पॉइंट है इसमें, तो इसको आप कनेक्ट कर सकते हो जीएस पेपर 2 में जो ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट और साथ में एजुकेशन वाला जो पॉइंट है उसके साथ में। आइडिया पेज पे चलते हैं। आइडिया पेज पे ये वाला आर्टिकल डिस्कस करेंगे, river link no one needs, जो केन बेतवा लिंक की बात चल रही है जिसके बारे में हमने ऑलरेडी एक Discussion कर रखा है पहले, तो एक थोड़ा सा रिवीजन हो जाएगा और अभी कंसर्न्स राइज किए जा रहे हैं यहाँ पर राइटर के द्वारा, तो इस आर्टिकल को आप कनेक्ट कर सकते हो जीएस पेपर 1 में जो ज्योग्राफी वाला पोर्शन है ना, उससे रिलेटेड ये आर्टिकल आप कनेक्ट कर सकते हो वहाँ पे। इसके अलावा अगर नीचे चलें तो लेसन फ्रॉम टेकुलगुंडा, इस आर्टिकल में जो इंटरनल सिक्योरिटी के लिए जो चैलेंज है और अभी रिसेंटली जो छत्तीसगढ़ बस्तर में जो हमारे मिलिट्री सॉरी जो डिफेंस फोर्सेस पे अटैक हुआ जिसकी वजह से 22 इंपॉर्टेंट लाइव्स को हमने खोया है, तो उससे रिलेटेड ये आर्टिकल है। क्या करने की ज़रूरत है जानेंगे इस आर्टिकल में। इसको आप कनेक्ट कर सकते हो जीएस पेपर 3 में जो सिक्योरिटी फोर्सेस वाला टॉपिक है लास्ट से लास्ट वाला, उससे कनेक्ट कर सकते हो। अब देख लेते हैं आर्टिकल्स को डिटेल में। First article old friends new world, GS paper 2 से कनेक्ट कर सकते हो इस आर्टिकल को आप। देखो रशियन फॉरेन मिनिस्टर की विजिट अभी इंडिया में और पाकिस्तान में, that means subcontinent, subcontinent किसे कहते हैं, साउथ एशियन सब कॉन्टिनेंट, ठीक है। तो वहाँ पर तो पहले तो इंडिया में विजिट हो गई, अब 2 दिन की पाकिस्तान की यात्रा पर है वो। तो आप देख सकते हो मॉस्को का ये एक रीओरिएंटेशन है अपने हिसाब से। जब कोल्ड वॉर का टाइम था ना, उस टाइम पे पाकिस्तान यूएसए की झोली में था और अब पाकिस्तान जो है वो चाइना की झोली में है। चाइना और रशिया के रिलेशन अच्छे हैं तो रशिया के रिलेशन ऑटोमेटिकली अब पाकिस्तान के साथ इम्प्रूव होने लग गए हैं। तो बेसिकली सब कॉन्टिनेंट में जो चाइना रशिया का जो ओरिएंटेशन था वो अब चेंज होता हुआ दिखाई दे रहा है। और ये चीज़ क्लियर होती है कि अफ़गानिस्तान पीस प्रोसेस में पाकिस्तान को बहुत इंपॉर्टेंट कंसिडरेशन में रखते हैं रशियंस। दूसरी तरफ आप देखोगे कि दिल्ली में भी बातचीत हुई तो अफ़गानिस्तान पीस प्रोसेस के लिए बातचीत हुई, और साथ में ये भी कहा गया कि जब वह ये रशियन फॉरेन अफेयर मिनिस्टर जब आए तो ये कहा कि एक इंक्लूसिव सोल्यूशन निकालने की बात है। और इंक्लूसिव सोल्यूशन का मतलब ये हो गया अफ़गानिस्तान में कि तालिबान को तालिबान को अफ़गान सोसाइटी का इम्पोर्टेंट पार्ट समझते हैं, और साथ में बोला तालिबान का रोल तो अब कोई हटा ही नहीं सकता, इनएविटेबल रोल हो गया। जबकि इंडिया की तरफ से जो स्टेटमेंट आया है वो ये कि अफ़गानिस्तान में पीस प्रोसेस चलना चाहिए, बट जो फाउंडेशनल प्रिंसिपल्स हैं उनको नहीं भूलें। साथ में पॉलिटिकल सॉल्यूशन जो है वो अफ़गानिस्तान का खुद का इंडिपेंडेंटली लिया जाना चाहिए और एक डेमोक्रेटिक मैनर में अफ़गानिस्तान का स्टैब्लिशमेंट होना चाहिए, पीस प्रोसेस कंटिन्यू होना चाहिए। साथ में इस्लामाबाद और रशिया, इन दोनों की अगर बात की जाए तो बोलते हैं कि हम कन्वर्जेंट हैं इस पोजीशन पे कि अफ़गानिस्तान में पीस प्रोसेस कैसे आना चाहिए। तो आप देख सकते हो कि अफ़गानिस्तान के मुद्दे पर भी पाकिस्तान के साथ में ज़्यादा कन्वर्जेंस देखी जा रही है रशिया की एज़ कंपेयर टू इंडिया। दूसरी तरफ डिफरेंसेस की बात करें तो दिल्ली और मॉस्को ने अपनी तरफ से जो स्टेटमेंट्स दिए ना, उनमें आप देखो कि एक तो अफ़गानिस्तान वाला मुद्दा तो हम देख चुके हैं, दूसरा इंडो पैसिफिक टैग से तो बातचीत की गई, मतलब स्टेटमेंट दिए गए हमारे एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर के द्वारा, जबकि उसी स्टेटमेंट में मतलब दूसरी तरफ जब स्टेटमेंट लिए गए तो एशिया पैसिफिक नाम से डिनोट किया गया रशियन फॉरेन मिनिस्टर के द्वारा। तो आप टर्मिनोलॉजी में डिफरेंस देखो दोनों की तरफ। इसके अलावा रशियन जो फॉरेन मिनिस्टर है उन्होंने ये बोला कि चाइना के साथ में हमारे रिलेशन कोई मिलिट्री अलायंस तो नहीं है, पर हाँ एक चीज़ है कि हमारे relationship highest in the history, अभी चाइना और रशिया की जो रिलेशनशिप है बोला है वो हिस्ट्री में सबसे ज़्यादा हाईएस्ट पीक वाली रिलेशनशिप चल रही है, पर हाँ मिलिट्री अलायंस नहीं है, ये बात ठीक है। दूसरी तरफ रशिया की तरफ से एक स्टेटमेंट आया, बोला क्वेड, जिसमें यूएस, जापान, इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, ये क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग है, बोले ये एशियन नेटो अराइज हो रहा है जो कि इंक्लूसिव कोऑपरेशन के लिए कहीं ना कहीं काउंटर प्रोडक्टिव हो सकता है। तो ये एक हिंट दिया है अपनी तरफ से, राइट। दूसरी तरफ आप देखोगे चाइना के साथ में क्लोजनेस रशिया की बढ़ती चली जा रही है, पाकिस्तान ऑलरेडी चाइना की झोली में पड़ा है ही, तो रशिया इंडिया टाइज जो हैं वो कहीं ना कहीं जो प्रीवियसली जितना कॉपरेशन था उसमें कहीं ना कहीं थोड़ा सा डिपार्चर देखने को मिल रहा है और कहीं ना कहीं रशिया और इंडिया दूर निकल रहे हैं। अब देखो इंडिया भी है ना अपने डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप को और ज़्यादा वाइडर करता हुआ दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब दिल्ली और मॉस्को की अगर बात करें फिर से तो देखो करंट मोमेंट जो है ये बहुत सारे चैलेंजेस को रिप्रेजेंट कर रहा है और ये नहीं है कि दोनों एक दूसरे के अगेंस्ट में ही खड़े हैं सारे मुद्दों पर, बस एक दो मुद्दे ऐसे हैं जहाँ पर एक दूसरे के सामने हैं, बाकी अभी भी कहीं ना कहीं दोनों के बीच में बहुत सारे ऐसे सिनेरियोज हैं जहाँ पर कॉपरेशन देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप देख सकते हो कन्वर्जेंस वाले मुद्दे डिफेंस में, एनर्जी में, या फिर स्पेस में या न्यूक्लियर सेक्टर में दोनों एक दूसरे को कॉपरेट करने के लिए रेडी हैं और कॉपरेट कर भी रहे हैं बहुत हद तक। बट जो एक सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए, क्योंकि एक तरफ क्या है चाइना की यूएसए के साथ राइवलरी और यूएसए की रशिया के साथ राइवलरी, तो दोनों चीज़ों के चलते क्या हो गया, सीनो रशिया टाइज कहीं ना कहीं ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो गए, क्योंकि दुश्मन का आ, क्या होता है, दुश्मन का दुश्मन दोस्त हो जाता है ना, तो उस तरीके की रिलेशनशिप अभी आप समझ सकते हो यहाँ पे। साथ में पाकिस्तान के साथ में भी कन्वर्जेंस बहुत ज़्यादा देखने को मिल रही है, क्योंकि पहले तो क्या होता था कि इंडिया के साथ में रशिया यूएसएसआर के जो रिलेशन थे वो थे ही, बट अब क्या है इंडिया भी अपने रिलेशनशिप को डाइवर्सिफाई कर रहा है, तो इसके चलते अब यूएसएसआर भी पाकिस्तान की तरफ अपनी इंक्लिनेशन दिखाई दे रही है क्लियर। और जो शंघाई कॉरपोरेशन ऑर्गेनाइजेशन है वहाँ पर तो साथ में है ही ये सारे के सारे, चाइना, रशिया, इंडिया, पाकिस्तान, ये सारे के सारे साथ में बैठते हैं। इसके अलावा रशिया से जो एस फोर हंड्रेड मिसाइल है वो कहीं ना कहीं हम ले रहे हैं। हाँ, यूएसए ने हमें बहुत डराया धमकाया कि काटसा एक्ट के अंडर में, यूएसए का एक एक्ट है CAATSA act, counter adversary something act है ये, तो इसमें क्या हो जाएगा कि यूएसए के दुश्मन देशों के साथ में अगर इंडिया जैसा कोई भी कंट्री जो कि यूएसए के साथ रिलेशन रखता है, वो अगर रशिया जैसे या यूएसए के दुश्मन कंट्रीज़ के साथ में अगर रिलेशनशिप रखता है तो यूएसए इंडिया जैसे कंट्रीज़ के ऊपर सैंक्शन लगा देगा। बट वो थ्रेट ही है, अभी तक तो लगाया नहीं है। तो ओवरऑल बात क्या है कि देखो दोनों के बीच में रिलेशनशिप मेंटेन करना और करंट ग्लोबल सिनेरियो जो चेंज हो रहा है उसमें अपने आप को और ज़्यादा कन्वर्जेंस में लेकर के आना एक चैलेंज तो है ही, बट कंटिन्यूटी बनी ही रह रही है, तो ये अच्छी बात है। और बहुत सारे एस्पेक्ट्स हैं जिनमें दोनों कंट्रीज और ज़्यादा कोऑपरेट कर सकते हैं, जो कि हमने यहाँ पे देखे। ओके, आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है an opaque bond, unclear bond. Opaque का मतलब हो गया अनक्लियर। एस वाई कुरैशी के द्वारा लिखा हुआ ये आर्टिकल है। इसमें देखते देखो फाइनेंस मिनिस्टर अरुण जेटली जी ने अपनी तरफ से स्टेटमेंट दिया था 2017 में कि जब कभी भी इलेक्शन हो रहे हैं, राइट, तो उन इलेक्शन को free and fair fair manner में कब कंडक्ट करवाया जा सकता है, जब ट्रांसपेरेंसी वहाँ पर रहेगी। एक तो स्टेटमेंट ये कि ट्रांसपेरेंसी के बिना फ्री एंड फेयर इलेक्शन नहीं कंडक्ट हो सकते। दूसरा स्टेटमेंट कि 70 साल हो चुके हैं पर अभी भी हम ट्रांसपेरेंसी अचीव नहीं कर पाए हैं। तो कहने का मतलब बोला 70 सालों में इलेक्शन कंडक्शन जो भी था वो प्रॉपरली या फ्री एंड फेयर मैनर में नहीं हो पा रहा है। दूसरी तरफ आप देखोगे, एक तो ये स्टेटमेंट, ठीक है। अब आप लेटेस्ट जो कंडीशन है वो देखते हैं कि हमारी फाइनेंस मिनिस्टर उनके द्वारा अभी लॉन्च किया गया है क्वार्टरली विंडो, जिसके अंदर इलेक्टोरल बॉन्ड्स को जो भी डोनर है वो परचेज कर सकता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से, और उस बॉन्ड को परचेज करने के बाद में जिस भी पॉलिटिकल पार्टी को वो डोनेट करना चाहते हैं उसको ले जाकर के वो पैसा वो बॉन्ड दे देगा, और पॉलिटिकल पार्टी को 15 दिन के अंदर अंदर एसबीआई से वो पैसे निकाल लेने हैं। तो 1 अप्रैल से 10 अप्रैल तक की ये विंडो मतलब अभी खुली हुई है। तो इसको चैलेंज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में एक पिटीशन लगाई गई और पिटीशन लगाई किसने? एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म के द्वारा। इन्होंने ये कहा कि बोला ये टाइम आ चुका है, अब इलेक्टोरल बॉन्ड को आप बैन कर दो, क्योंकि इलेक्टोरल बॉन्ड जो है वो यहाँ पर जिस ट्रांसपेरेंसी की बात की जा रही है अरुण जेटली जी के द्वारा की गई थी उस टाइम पे, तो बोला वो ट्रांसपेरेंसी कहीं ना कहीं ख़त्म हो रही है, तो इसको ख़त्म करो, क्योंकि मनी जो है वो एक नॉन ट्रांसपेरेंट मैनर में डोनेट की जा रही है, क्लैरिटी नहीं आ रही है, मिसयूज़ होने के बहुत ज़्यादा डर है, पॉलिटिकल पार्टीज़ की कोई अकाउंटेबिलिटी नहीं है, बहुत सारे वायलेंट प्रोटेस्ट को इनको फंडिंग, टेरर फंडिंग हो रही है। इसके चलते हमें ट्रांसपेरेंट मैनर में अगर काम करवाना है तो उसके लिए हमें इलेक्टोरल बॉन्ड्स को एक बार रोकना पड़ेगा, क्योंकि अभी तक कोई ऐसी सक्सेस मिल नहीं पाई है। दूसरी तरफ कि अगर एक बार इलेक्शन हो जाते हैं, जैसे अभी हम जानते हैं कि चार तो स्टेट्स और पुदुचेरी एक यूटी में अभी असेंबली इलेक्शन चल रहे हैं, तो वहाँ पर इलेक्शंस के बाद में अगर एमएलएज की खरीद फरोख्त हो जाती है, सरकारें गिरती है बनती हैं, तो उस केस में इन इलेक्टोरल बॉन्ड्स का बहुत ही ज़्यादा मिसयूज़ हो सकता है। तो बोला इस चीज़ को लेकर के पिटीशन लगाई गई थी, बट सुप्रीम कोर्ट ने पिटीशन को कैंसिल कर दिया, बोला कि अभी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम 2017 की एक ऑलरेडी पिटीशन लगी हुई है, उस पर हम हम हमारा व्यू तैयार कर रहे हैं। तो ऐसे में क्या हो जाता है कि जो डिज़ायर्ड एक्सप्रेशन है ना, कि इलेक्टोरल बॉन्ड लाया गया था ट्रांसपेरेंसी के नाम पे, बट ट्रांसपेरेंसी कहीं ना कहीं ख़त्म हो रही है। आज आप देखोगे जब इलेक्टोरल बॉन्ड नहीं थे ना, तब ट्रांसपेरेंसी आज के कंपैरिजन में ज़्यादा थी। वो कैसे कि बीस हज़ार या इससे ज़्यादा का जितना भी ट्रांजैक्शन अगर कहीं पे कोई पॉलिटिकल पार्टी का होता था ना, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को रिपोर्ट दी जाती थी कि भाई इतना रुपया हमारे पास में यहाँ से आया है। बीस हज़ार रुपये तक तो कोई प्रॉब्लम नहीं थी, पर बीस हज़ार से ज़्यादा। बट आज जब से ये इलेक्टोरल बॉन्ड आए हैं तब से बीस करोड़ रुपए हो या दो सौ करोड़ रुपए का डोनेशन भी अगर किसी पार्टी को मिल रहा है ना, तो उनके ऊपर कोई ऑब्लिगेशन नहीं है कि वो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को रिपोर्ट करे कि हमारे पास में इतना डोनेशन आ गया। तो ट्रांसपेरेंसी तो ख़त्म हुई है उल्टा। फिर बात बोली जाती है, बोले कि इलेक्टोरल बॉन्ड फिर चल क्यों रहा है, वो इसलिए बोले सीक्रेसी को मेंटेन करने के लिए। सीक्रेसी किस लिए कि बोले डोनर जो है वो किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को पैसा दे, और जिस पॉलिटिकल पार्टी को डोनर ने पैसा दिया वो पॉलिटिकल पार्टी चुनाव हार जाती है और दूसरी पॉलिटिकल पार्टी चुनाव जीत के आ जाती है, तो उस डोनर का हारसमेंट ना हो, क्योंकि उस डोनर ने जीतने वाली पॉलिटिकल पार्टी को डोनेशन नहीं दिया था। तो ये एक सीक्रेसी मेंटेन करने की बात की जा रही है। बट राइटर सीधा से एक ही क्वेश्चन उठाते हैं, तो क्या ऐसा पहले होता था क्या? पहले तो नहीं ऐसा चीज़ दिखाई देती थी कि जहाँ पर डोनर्स को हरस किया जा रहा है, मतलब डोनेट चाहे किसी ने किसी को भी किया हो, जो भी रूलिंग पार्टी आएगी वो अपने हिसाब से अपना काम कर रही थी, चाहे वो राइवल को डोनेट करे चाहे फिर वो किसी और पार्टी को डोनेट करे। तो ये कहीं ना कहीं जो ये पूरा मुद्दा है ना, ये बहुत ही ज़्यादा फॉल्स, फॉल्सली इंटरप्रीट किया गया है, जिसको हम बोलेंगे phony, P H O N E Y. Phony का मतलब होता है बोगस वे के अंदर रिप्रेजेंट करना। तो यहाँ पर तो एक चीज़ क्लियर आ चुकी है कि पब्लिक इंटरेस्ट को आप प्राइवेट इंटरेस्ट में कन्वर्ट कर चुके हो। सरकार बनती है, पब्लिक काम पब्लिक है ये। अब यहाँ पर डोनर को क्या एक्सपीरियंस है, क्या उसका होगा, तो डोनर की प्रोटेक्शन के लिए आप इलेक्टोरल बॉन्ड लेकर के आ रहे हो, तो पब्लिक इंटरेस्ट को आपने तो बिल्कुल रिवर्ट करके प्राइवेट इंटरेस्ट में कन्वर्ट कर दिया, तो ये भी कंसर्निंग चीज़ है। इसके अलावा आरबीआई और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने ये जो इलेक्टोरल बॉन्ड का जो मैंडेट आया था, इसके खिलाफ अपनी एकदम स्ट्रॉन्गेस्ट या स्ट्रॉन्ग प्रोटेस्ट रजिस्टर करवाया था कि हम इसका विरोध करते हैं। और इन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने अपना लेटर भी लिखा था ministry of law and justice को कि इलेक्टोरल बॉन्ड जो है वो बहुत ज़्यादा परेशानियों का कारण बन सकता है आने वाले टाइम पे। अच्छा, इलेक्टोरल बॉन्ड जब इंट्रोड्यूस किया ना, उसके पहले लेजिस्लेटिव अमेंडमेंट्स भी लाए गए थे, बहुत सारे कानूनों में भी बदलाव लाए गए थे, वो आगे हम देखेंगे कौन-कौन से कानूनों में बदलाव लाए गए थे। तो यहाँ पर एक डर ये है कि जब non transparency non transparent manner में डोनेशन आएगा तो कोई भी अपनी ब्लैक मनी को पॉलिटिकल सिस्टम में डाल सकता है, या फिर जो भी फॉरेन कंट्रीज़ हैं वो अपनी खुद की डिमांड्स को पूरा कराने के लिए भी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट कर सकते हैं। तो इसमें तो कहीं ना कहीं फॉरेन इन्फ्लुएंस आने लग जाएगा, जबकि हमारे डोमेस्टिक मुद्दों के ऊपर फॉरेन इन्फ्लुएंस होना क्या सही बात है? इलेक्शन तो हमारे डोमेस्टिक इश्यूज पर लड़े जाने चाहिए ना। दूसरी तरफ अभी लेटेस्ट जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से स्टेटमेंट्स आए हैं, कौंसिल आई है, कौंसिल का मतलब होता है एक एडवाइस दी गई है, फॉर्मल एडवाइस। तो इसमें ये कहा है कि हम इलेक्टोरल बॉन्ड्स को सपोर्ट करते हैं और इलेक्टोरल बॉन्ड जो है ये आने वाले टाइम पर बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव साबित हो जाएगा अगर हम इलेक्टोरल बॉन्ड को बंद कर देंगे। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का स्टेटमेंट अभी करंट, ठीक है, कि बोला अगर इलेक्टोरल बॉन्ड को बंद कर देंगे तो कैश सिस्टम में चले जाएंगे और कैश को हम अनअकाउंटेड मैनर में मतलब उन कैश को, कैश जो है वो अनअकाउंटेड रह जाएगा, उसको प्रॉपर वे में हम काउंट, मतलब उसकी अकाउंटेबिलिटी फिक्स नहीं कर पाएंगे, या फिर जो कह सकते हैं ना कि कैलकुलेशन नहीं कर पाएंगे प्रॉपर। तो बोला कि यहाँ पर ये चीज़ कहीं ना कहीं इलेक्टोरल बॉन्ड को एक सपोर्ट देने वाली बात कह दी किसने, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने। तो जो गवर्नमेंट चाह रही थी एग्जैक्टली वो की वो बात कह दी यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने। तो क्या ये सरप्राइजिंग नहीं है? जी बिल्कुल सरप्राइजिंग है। आप देखोगे इलेक्टोरल बॉन्ड जब लाया गया था ना 2017 में, तो उसके पहले फाइनेंस एक्ट 2017 जो बजट के साथ में लाया गया, उसमें एक तो reserve bank of India act में चेंजेस लाए गए थे, एक कंपनीज एक्ट में चेंजेस लाए गए थे, इनकम टैक्स एक्ट में चेंजेस लाए गए थे, representation of the people act में चेंजेस लाए गए थे, और जो F C R A foreign contribution regulation act था उसमें चेंजेस लाए गए थे। और वो चेंजेस किस लिए थे? जिससे कि आसानी से इलेक्टोरल बॉन्ड को इंट्रोड्यूस किया जा सके। तो अभी हमने देखा ना कितना ज़्यादा लेजिस्लेटिव चेंजेस पहले सरकार ने कर दिए थे।
अब आप देखो कि ये जो चेंजेस हैं ये सीरियस क्यों हैं। देखो, और हमें ध्यान भी देने की ज़रूरत है। पहले तो क्या था कि कोई भी अगर कॉरपोरेट हाउस, अगर कोई भी कंपनी अगर प्रॉफिट में है तो उस प्रॉफिट का केवल साढ़े सात परसेंट तक ही वो डोनेट कर सकती थी किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को। ठीक है, अगर सौ रुपये का प्रॉफिट है तो साढ़े सात रुपये ही वो डोनेट कर पाती थी। अब इलेक्टोरल बॉन्ड जैसे ही आया और ये कंपनी इलेक्टोरल बॉन्ड आया, और दूसरा इलेक्टोरल बॉन्ड से पहले ये जो चेंजेस किए गए ना लॉज में, जैसे कि कंपनीज एक्ट 2013 का सेक्शन है एक सौ बयासी, उसको जैसे ही चेंज किया तो इसमें क्या प्रोविज़न आ गए कि अब कोई लिमिट नहीं होगी किसी भी कॉरपोरेट हाउस या किसी भी कंपनी पर कि वो कितना डोनेट करना चाहता है। अगर कंपनी अपने पूरे प्रॉफिट को हंड्रेड परसेंट डोनेट करना चाहे किसी पॉलिटिकल पार्टी को तो उन पे कोई लगाम नहीं है। या फिर कोई कंपनी मान लो लॉस में चल रही है फिर भी वो किसी पॉलिटिकल पार्टी को डोनेट करना चाहती है तो भी उस पर कोई लगाम नहीं है। तो आप यहाँ पर इसको तो क्रोनी कैपिटलिज्म बोल सकते हो कि आज कोई भी कंपनी कोई भी पॉलिटिकल पार्टी को अगर डोनेट करती है तो वो डोनेशन का पैसा कंपनी, ऐसा तो है नहीं प्राइवेट सेक्टर का काम है भाई, वो तो दाम कमाने के लिए तो बैठे हैं। अब अगर वो किसी पॉलिटिकल पार्टी को पैसा देते हैं और वो ही पॉलिटिकल पार्टी अगर जीत करके आ जाती है, आ, मतलब रूल में आ जाती है, सरकार बना लेती है, तो वो तो सरकार इस पर्टिकुलर डोनर के हिसाब से ही तो फिर कानून बनाएगी। ये तो क्रोनी कैपिटलिज्म हो गया कि सरकार, गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर दोनों एक दूसरे के फ़ायदे के लिए काम करेंगे। तो वेलफेयर स्टेट की जो आइडिया है वो तो यहाँ पे फेल हो जाएगा ना। तो हमें गवर्नमेंट को कहीं ना कहीं वर्चुअली इस तरीके से रन होते हुए हम कैसे एक्सेप्ट कर सकते हैं, जबकि हम एक डेमोक्रेटिक, एक सोशलिस्ट कंट्री भी है, हमारी जो प्रिंसिपल है उसमें, प्रियम्बल है उसमें सोशलिस्ट टर्म भी तो ऐड कर दी ना फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट के बेसिस पे। तो ये चीज़ें हम कैसे एक्सेप्ट कर सकते हैं। इसके अलावा जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने अगर कोई डिसीजन लिया है इस पॉलिटिकल डोनेशन को लेकर के, चाहे वो प्रॉफिट में चल रही है कंपनी चाहे लॉस में चल रही है, तो उसकी अकाउंटेबिलिटी भी हटा दी गई है। तो आप एक चीज़ बताओ, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तो कुछ ही लोग हैं जो कि किसी कंपनी में इन्वेस्ट करके बैठे हुए हैं, बाकी जो शेयर होल्डर्स हैं, इन्वेस्टर्स हैं, उन लोगों की उन लोगों का जो हिस्सा है उसके लिए इन लोगों को डिसीजन लेने की कैसे अथॉरिटी दी जा सकती है पूरी की पूरी। उनकी भी तो हिस्सेदारी बनती है ना, जो शेयर होल्डर्स हैं या दूसरे जो कंपनी के ऑनर्स हैं, तो उनकी भी कहीं ना कहीं बातचीत होनी चाहिए। तो ये कहीं ना कहीं ट्रांसपेरेंसी के नाम पर बहुत ज़्यादा मुश्किलों का काम कर दिया गया है। इसके अलावा जो रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट में जो सेक्शन ट्वेंटी नाइन बी है या फिर एफ सी आर ए एक्ट का जो सेक्शन थ्री है, ये दोनों सेक्शंस क्या किस चीज़ से रिलेटेड है कि जो फंडिंग आ रही है उस फंडिंग का सोर्स अगर फॉरेन ओरिजिन है, अगर विदेशों से फंडिंग आ रही है तो उसको रोकना, उस पर बार लगाना।
बट हो क्या रहा है, चेंजेस कर दिए इन दोनों एक्ट्स में, तो उसकी वजह से अब फॉरेन मतलब फंडिंग भी आती है तो उसको कोई रोकने वाला है नहीं। 2014 में यहाँ पर बताया जा रहा है कि 2014 में जो कांग्रेस की रूलिंग चल रही थी तो उस टाइम पर दिल्ली हाई कोर्ट ने मतलब एक तरीके से कह दिया था कि जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट 1976 के अंडर में जो बीजेपी गवर्नमेंट है उनके पास में जो पैसा आ रहा है बोलो वो गलत है, ठीक है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन। तो सरकार ने क्या किया, 2016 में जो फाइनेंस बिल था उसमें 1976 का ये जो फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट था उसको चेंज कर दिया, और वो भी कैसे, रेट्रोस्पेक्टिवली। रेट्रोएक्टिवली का मतलब होता है एक तरीके से कि पास्ट में, मतलब 2010 से इन्होंने लागू कर दिया, कानून तो आया 2016 में, अमेंडमेंट तो और लागू कर दिया 2010 से, कि बोला कि इस तरीके के अमेंडमेंट्स मतलब इस तरीके की फंडिंग के ऊपर कोई बैन नहीं होगा। तो ओवरऑल पॉइंट क्या आ रहा है कि section 29 B of the representation of people act 1951 और सेक्शन 3 ऑफ एफसीआरए एक्ट, तो इन दोनों की जो बाढ़ लगाने की कैपेसिटी है कि कहीं पर भी किसी भी कैंडिडेट, लेजिस्लेटिव मेंबर या पॉलिटिकल पार्टी या कोई भी पार्टी ऑफिस होल्डर को अगर फॉरेन कंट्रीब्यूशन आता है तो उसको रोका जाए, तो उस पर भी अब लगाम नहीं है। दूसरा, आज फॉरेन कंट्रीज़ के इश्यूज देखो कितना ज़्यादा हाईलाइटेड रहते हैं हमारे यहाँ पर इलेक्शंस में, जबकि होना क्या चाहिए, डोमेस्टिक मुद्दों पर सवाल या मतलब एक तरीके से इलेक्शन होने चाहिए। यूएसए जैसी सुपर पावर भी इस बीमारी से बहुत ज़्यादा ग्रसित है, यूएसए में भी नहीं रोका जा पा रहा है। हर बार देखो कभी चाइना का नाम कभी रशिया का नाम आता रहता है कि बोले इन दोनों कंट्रीज़ का बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस आ रहा है यूएसए में। तो डेमोक्रेसी में इलेक्टोरल सिस्टम की अगर बात करें तो इसको थोड़ा सा रेक्टिफाई करने की ज़रूरत है, मेहनत करने की ज़रूरत है। देखो सुप्रीम कोर्ट का जो कंसर्न है कि ये जो फंडिंग आ रही है इसका मिसयूज़ किया जा सकता है, ये वाकई में रेलेवेंट है, पर्टिनेंट है। ट्रांसपेरेंसी की अगर बात करें तो सोर्सेज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और खर्चा कहाँ पर हो रहा है वो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इलेक्शन के टाइम पे। तो ज़रूरत क्या है कि इलेक्शन कमीशन की तरफ से डिमांड प्रॉपर वे में जो की जा रही थी वो ये कि जो कोई भी डोनेशन किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को आती है तो उस पॉलिटिकल पार्टी की प्रॉपर स्क्रूटनी ऑडिटिंग होनी चाहिए फंडिंग से रिलेटेड, चाहे वो कैग करे या फिर इलेक्शन कमीशन अपने हिसाब से कोई और एंटिटी स्टैब्लिश करवा के करे। तो राइटर यहाँ पे बोल रहे हैं कि देखो बेस्ट वे तो क्या है कि मतलब सिंपली कोई अब इस तरीके से इलेक्टोरल बॉन्ड को आप अबोलिश करो, तो बोले कि ये चीज़ तो हम सजेस्ट नहीं करेंगे, पर हाँ पॉइंट ये है कि जो भी डोनर है, दान देने वाला, और जो भी डोन डोनेशन लेने वाला है, बोलो वो अपनी डिस्क्लोज करे इन्फॉर्मेशन को कि डोनेट किसको किया और डोनेशन किससे आया। बोले ये काम गवर्नमेंट का केवल 30 सेकंड का है, अगर चाहे तो 30 सेकंड के अंदर ये काम हो जाएगा। तो सुप्रीम कोर्ट इस चीज़ के लिए ऑर्डर दे सकता है आसानी से गवर्नमेंट को कि भाई आपको इस अर्जेंसी पर फोकस करना पड़ेगा और national importance point of view से ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप डिक्लेयर करो कि आपके पास में फंडिंग कहाँ से आई और जो डोनर है वो भी बताए कि आपने फंडिंग किस पार्टी को दी और कितना रुपया दिया। ठीक है, इससे क्या होगा कि एक ट्रांसपेरेंसी ऑटोमेटिकली आ जाएगी। देखो सुप्रीम कोर्ट ने 2002-2003 में ट्रांसपेरेंसी को लेकर के जिन कैंडिडेट, मतलब जो कैंडिडेट इलेक्शन में खड़े हो रहे हैं तो उनके ऊपर एक ऑब्लिगेशन डाल दिया कि भाई आप अपनी फाइनेंशियल डीलिंग्स को और क्रिमिनल केसेस को अपने नॉमिनेशन के टाइम पे डिक्लेयर कर दोगे। तो बोले यही तो चीज़ अब करनी है ना कि इलेक्टोरल बॉन्ड कंटिन्यू करो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, डोनेट करो, कोई इशू नहीं है, बट इन्फॉर्मेशन को डिस्क्लोज करो। आज अगर एक तो ये तरीका बता दिया कि डिस्क्लोज कर दो, अगर डिस्क्लोज करने से बेटर कोई ऑप्शन हमें देखना हो तो क्रॉनी कैपिटलिज्म को हम कैसे हटा सकते हैं, क्योंकि प्राइवेट फंड कलेक्शन जो है ये बहुत ज़्यादा हो रहा है आज पॉलिटिकल पार्टीज़ के पास में। तो इससे बढ़िया क्या है, बोले एक पब्लिक फंड क्रिएट कर दो। इससे क्या हो जाएगा कि जो गवर्नमेंट है उस पर दस हज़ार करोड़ रुपए तक का खर्चा तो बढ़ेगा, बट रियलिटी क्या है कि डेमोक्रेसी में इलेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं और वो फेयर एंड फ्री मैनर में हो जाएंगे तो उसके लिए दस हज़ार करोड़ रुपए कोई बड़ी कीमत नहीं होगी। तो इसके लिए एक नेशनल इलेक्शन फंड स्टैब्लिश कर दिया जाए और उसमें पॉलिटिकल पार्टीज़ को इनकम टैक्स रिबेट भी दे दे, इनकम टैक्स में भी छूट दे दे, वो भी चल जाएगा। और साथ में ये भी करे कि और ये जो नेशनल इलेक्शन फंड होगा इससे क्या होगा, इस फंड से इसको पब्लिक फंडिंग भी बोल सकते हैं आप, ठीक है, पब्लिक फंडिंग। तो ये फंडिंग अगर इंश्योर हो जाती है तो आप पॉलिटिकल पार्टीज़ को फंड प्रोवाइड करो और फंड प्रोवाइड करें और उस कहे कि इससे ज़्यादा खर्चा आप करोगे नहीं, और साथ में ये कह दिया जाए कि आ, उन पार्टीज़ को, जो भी पॉलिटिकल पार्टीज़ को जो उनको फंड का हिस्सा मिले वो उनकी इलेक्टोरल परफॉर्मेंस के हिसाब से कि हाँ पिछले चुनावों में उस पॉलिटिकल पार्टी ने कैसा परफॉर्म किया था, जो अच्छा परफॉर्म करेगा उसको ज़्यादा हिस्सा मिलेगा, जो बुरा परफॉर्म कर रहा है उसको उसी के हिसाब से कम हिस्सा मिल जाएगा। तो 2017 के बजट का जो स्टेटमेंट है वो हम फिर से याद कर लेते हैं और आर्टिकल को ख़त्म करते हैं कि बिना ट्रांसपेरेंसी और बिन मतलब पॉलिटिकल फंडिंग में अगर ट्रांसपेरेंसी नहीं होगी तो free and fair elections possible नहीं हो सकते। ठीक है, तो ये ट्रांसपेरेंसी के लिए दो तीन सजेशन दिए, बड़े अच्छे थे। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है river link no one needs, Ken Betwa project से रिलेटेड है ये आर्टिकल, हिमांशु ठक्कर के द्वारा लिखा हुआ ये आर्टिकल है। तो बुंदेलखंड देखो हमें पता है कि वाटर स्कैरसिटी का सामना करता है, पर केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट जिसकी बात की जा रही है ये कोई सोल्यूशन नहीं है, क्योंकि इस प्रोजेक्ट में लगभग अड़तीस हज़ार करोड़ रुपए की तो लागत आएगी। और दूसरा जिस जिस रीजन से ये पास हो रही है, जिसमें मेन जो है वो है पन्ना टाइगर रिजर्व। अब पन्ना टाइगर रिजर्व का बहुत बड़ा हिस्सा कहीं ना कहीं इस वाटर प्रोजेक्ट के अंडर में सबमर्ज हो जाएगा, तो जो इकोलॉजिकल इफेक्ट है, एडवर्स इम्पैक्ट है, वो बहुत ज़्यादा है और जो नुकसान है वो ज़्यादा दिखाई दे रहा है बजाय के फ़ायदे के।
देखो, सुप्रीम कोर्ट ने एक कमेटी अपॉइंट की जिसका, जिसको हम बोल रहे हैं central empowered committee E C E C. तो इसने अगस्त 30 2019 को अपनी तरफ से कुछ फंडामेंटल क्वेश्चंस राइज किए थे इस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के ऊपर, और उसमें मेन तो था कि अभी तक इस प्रोजेक्ट को वाइल्ड लाइफ क्लियरेंस नहीं मिली है प्रॉपर, उसके बावजूद इस प्रोजेक्ट पे जल्दबाजी की जा रही है। दूसरा, जो पन्ना टाइगर रिजर्व है उसका लगभग साढ़े दस हज़ार हेक्टेयर का हिस्सा जो है वो पानी के नीचे डूब जाएगा, तो वहाँ पर वाइल्ड लाइफ का कितना लॉस होगा और इकोलॉजिकल इम्पैक्ट कितना ज़्यादा आ रहा है, उन चीज़ों को अभी भी ध्यान नहीं दिया जा रहा है। और आप देखोगे कि जो second M O U memorandum of understanding sign हो गया है chief minister of UP and chief minister of MP इनके बीच में, तो और साथ में प्राइम मिनिस्टर ने भी अप्रूवल दे दिया। तो इसी पर सवाल उठाया जा रहा है राइटर के द्वारा कि जब अभी तक proper clearance wild life habitat को लेकर के नहीं मिला है, प्रॉपर इकोलॉजिकल कॉस्ट जो है वो आपने कंसिडर नहीं की है, उसके बावजूद आप इतनी जल्दबाजी कैसे कर सकते हो। जब इस प्रोजेक्ट की डिटेल रिपोर्ट की बात करें तो ये केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट है, ठीक है। केन रिवर जो कि आप देख सकते हो मध्य प्रदेश से ओरिजिनेट होती है और जाकर मिल जाती है गंगा में। बेतवा रिवर जो कि यहाँ से मध्य प्रदेश से ओरिजिनेट होती है और वो जाकर के यमुना में मिलती है, और यमुना और गंगा दोनों की दोनों इलाहाबाद में आकर के मिल जाती है इस तरीके से। तो ये तो गंगा है, यहाँ पे आप देख सकते हो यमुना है, ये यहाँ पे हो जाएगी आपकी बेतवा और ये होगी केन। तो इस तरीके से गंगा की ये ट्रिब्यूटरीज हैं, ओवरऑल हम ये बात कह सकते हैं। तो पॉइंट यहाँ पर ये आ गया कि जो केन बेतवा लिंक प्रोजेक्ट है, ठीक है, इसमें पानी की जो अवेलेबिलिटी है, तो यहाँ पर बेतवा में तो पानी की कमी है और केन में वाटर सरप्लस कंसिडर किया जाता है, जबकि रियलिटी क्या है कि जब लीन सीजन आती है उस टाइम पर केन में भी पानी बहुत कम रह पाता है। तो ऐसे में आप केवल मॉनसून के टाइम पे ही अगर ये कनेक्टिविटी इंश्योर करना चाह रहे हो तो फिर लीन सीजन के बारे में क्या, क्योंकि अगर लोअर राइपेरियन पॉइंट की बात की जाए, देखो एक तो होती है जहाँ से रिवर शुरू होती है, ठीक है, लो, और दूसरा पर आप जाकर के फिर बाद में जहाँ पे अपनी जो मेन जो रिवर है उसमें जाकर के मर्ज हो रही है वहाँ की बात करें, तो अगर यहीं से पानी को डाइवर्ट आपने कर दिया तो यहाँ पर तो पानी की कमी आएगी कि नहीं। तो एग्जैक्टली यही चीज़ यहाँ पर हाईलाइट की जा रही है राइटर के द्वारा कि एक तरफ तो पानी की कमी बेतवा में बताई जा रही है, तो एक तरफ कंसिडर किया जा रहा है कि केन में पानी बहुत ज़्यादा है। बट दोनों की तरफ से अगर आप देखोगे तो इस प्रोजेक्ट से बेटर ऑप्शंस तो ऑलरेडी अवेलेबल है, क्योंकि बुंदेलखंड कौन सा अभी पानी की कमी की वजह से बिल्कुल ही ख़त्म होया जा रहा है। तो जो एग्जिस्टिंग प्रोजेक्ट्स है ना, बोलो उनको इम्प्रूव करो। और यही बात कही गई है फॉरेस्ट एडवाइजरी कमेटी के द्वारा, और यही बात कही है सेंट्रल जो एक्सपर्ट कमेटी थी उसके द्वारा कि कैसे भी करके जो ऑलरेडी हमारे पास में एग्जिस्टिंग जो प्रोजेक्ट्स हैं उनको हम और ज़्यादा स्ट्रेंथन करें। और ये ही नेशनल वाटर डेवलपमेंट एजेंसी की तरफ से एग्जामाइन नहीं किया गया कि जहाँ पर अभी प्रोजेक्ट चल रहे हैं ऑलरेडी उसकी बजाय नया प्रोजेक्ट बनाना ये कोई वायबल ऑप्शन नहीं है। मध्य प्रदेश की अगर बात करें तो पन्ना डिस्ट्रिक्ट का जो ज़्यादातर हिस्सा है उसको पानी की अवेलेबिलिटी इंश्योर की जाती है केन रिवर से। अब वहाँ पर अगर पानी की कमी आ जाएगी, अगर मानसून भी हम, और ये रिवर्स कौन सी है, सीजनल रिवर एक तरीके से ही है, ज़्यादातर इनका जो फ्लो रहता है ना पानी का वो डिपेंड किस पे करता है, मानसून पे। अब मानसून ही वीक हो गया तो फिर ये बहुत सारे सवाल हैं। इसके अलावा प्रोजेक्ट जो है वो केन जो कि एक स्मॉल, मतलब दोनों रिवर्स में जो छोटी है उसके बावजूद, और प्रॉपर हाइड्रोलॉजिकल डेटा भी अभी तक कलेक्ट किया भी जा चुका है तो उसको एनालाइज नहीं किया गया है। तो देखो एक प्रॉपर इंडिपेंडेंट क्रेडिबल एजेंसी होनी चाहिए जो कि इस डेटा को स्क्रूटनाइज कर सके कि वाकई में ये प्रोजेक्ट अगर बनता है तो इसका क्या नुकसान है और क्या फ़ायदा रहेगा। ऐसे ही जो सेंट्रल एक्सपर्ट कमेटी है उन्होंने सवाल भी उठाए हैं कि अपर केन बेसिन में जो कमी आएगी, जो कि ट्राइबल एरिया है वहाँ पर, उन लोगों की जो इश्यूज़ हैं उनको आप परमानेंटली बैकवर्ड करके रख दोगे, क्योंकि केन रिवर मध्य प्रदेश से ओरिजिन हुई, यूपी में गई, तो यहाँ पर अगर आप प्रोजेक्ट का पानी, पानी इधर से इधर ले जाओगे तो यहाँ पर रहने वाले लोगों को पानी की कमी रहेगी कि नहीं, और ये लोग हैं ट्राइबल लोग जो कि ऑलरेडी बैकवर्ड हैं, तो उनको और ज़्यादा बैकवर्ड रखना चाहते हो आप, तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। बुंदेलखंड रीजन की बात करें तो बुंदेलखंड रीजन को बहुत ज़्यादा प्राइस पे करनी पड़ेगी अगर ये प्रोजेक्ट वहाँ पर आता है तो, क्योंकि इकोलॉजिकल इश्यूज भी तो बहुत सारे हैं ना। अपर बेतवा रीजन की अगर बात करें, इधर हमने केन की बात की, अब अपर बेतवा रीजन में आप बात करो तो वहाँ पर लगभग यूपी के अंदर अपर बेतवा रीजन है। अब बेतवा पर जो प्रोजेक्ट ऑलरेडी बने हुए हैं बेतवा रिवर पे, अब बेतवा में पानी की कमी क्यों है उसको भी क्लियर कर रहा है राइटर कि बेतवा रिवर में पानी की कमी क्यों है। इसकी वजह है कि पहले के जो प्रोजेक्ट्स बने हुए हैं उन प्रोजेक्ट्स में पानी इकट्ठा हो जाता है, तो ऊपर का जो अपर कोर्स जो है बेतवा रिवर का वो कहीं ना कहीं पानी की कमी का सामना करता है। तो क्यों ना फिर ये प्रोजेक्ट से हम सीखें और नए प्रोजेक्ट्स को अप्रूवल देने से पहले एक प्रॉपर स्क्रूटनी, प्रॉपर स्टडी करके फिर बाद में आगे बढ़े। इसके अलावा सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी जो एम्पावर्ड कमेटी स्टैब्लिश की थी उन्होंने भी इस, इसको अपोज किया है। तो अभी तक नेशनल जो ग्रीन ट्रिब्यूनल है एनजीटी, उसकी तरफ से भी अभी एनवायरमेंटल क्लियरेंस नहीं मिली है। तो ये जो जल्दबाजी है ना, ये कहीं ना कहीं घातक साबित हो सकती है दोनों रिवर्स के लिए और बीच का जो रीजन है जिसको आप फ्लोरिश करना चाहते हो उसके लिए। देखो जो ये सेंट्रल आप कह सकते हो जो सेंट्रल एम्पावर्ड कमेटी है उसने जो अपनी तरफ से केन बेतवा रिवर ये रिवर प्रोजेक्ट का या लिंक प्रोजेक्ट का जो तरीका बताया है, तो बोले ये बहुत ही ज़्यादा शोडी है। क्योंकि शोडी का मतलब आप देख सकते हो यहाँ पे कि बहुत ही इन्फीरियर वे में इस पर काम किया जा रहा है, क्योंकि एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट जो किया गया है उसके हिसाब से देखो अगस्त 2017 में जो एनवायरमेंटल इम्पैक्ट असेसमेंट आप देखते हो, एनवायरनमेंट वाली बुक में पढ़ते हो कि कई भी, कोई भी प्रोजेक्ट अगर लगाया जा रहा है तो उस प्रोजेक्ट की क्या इकोलॉजिकल कॉस्ट होगी और उस कॉस्ट को आप कैसे फिर रीपे कर पाओगे उस इकोलॉजी को, पर्टिकुलर एरिया की को। तो उसके लिए एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट किया जाता है कि एनवायरनमेंट पर कितना असर पड़ेगा उस प्रोजेक्ट का। तो 2017 तक जितनी भी मीटिंग्स हुई है ना, उन मीटिंग्स में बहुत सारे सवाल उठाए गए हैं इस प्रोजेक्ट के ऊपर। और जैसे ही अभी आ, आप देखोगे पिछले दो, दो मतलब 2016 तक इतने सवाल उठाए गए और 2016 के बाद में इतनी जल्दबाजी की गई है कि जो एक्सपर्ट अप्रेजल कमेटी जो सवाल उठा रही थी लगातार, वो अब सवाल ना उठा करके एक झटके में अप्रूवल कर रही है। तो जो कंसर्न, जो इश्यूज राइज किए गए थे, आप उनको तो हैंडल करो एक प्रॉपर वे में। तो एनवायरनमेंट इम्पैक्ट असेसमेंट को अप्रूव मतलब एक क्लियर क्लियरेंस तो गेन करो, तभी तो आप इकोलॉजिकल कॉस्ट को कंसिडर कर पाओगे। तो राइटर यहाँ पे बोल रहे हैं कि देखो अगर 78 मेगावाट का पावर हाउस आप किसी जंगल वाले पन्ना टाइगर रिजर्व में लगाते हो तो वो कोई फ़ायदे वाला सौदा नहीं होगा, क्योंकि जब लीन सीजन आएगा, जब पानी की कमी आएगी, उस टाइम पर क्या कंडीशन दी हुई है कि पानी तभी ट्रांसफ़र किया जाएगा जब केन में जो मिनिमम लेवल फिक्स किया हुआ उससे ज़्यादा पानी होगा। तो लीन सीजन के टाइम पे तो ये पावर हाउस भी काम नहीं कर पाएगा, तो ये इन्वेस्टमेंट भी फिर बेकार हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट भी काम नहीं कर पाएगा। कि केन रिवर जब तक यमुना रिवर के लेवल तक नहीं पहुंच जाएगी तब तक आप बेतवा रिवर में पानी डाइवर्ट नहीं करोगे। तो बेसिकली मैंने एक चीज़ थोड़ी सी गड़बड़ बता दी, आप थोड़ा ध्यान रखें कि जो यमुना है उसी की ट्रिब्यूटरी है केन और उसी की ट्रिब्यूटरी है बेतवा, ठीक है। मैंने गंगा बता दी थी, ठीक है, बाद में जाके कॉन्फ्लुएंस होता है इसका यमुना का गंगा के साथ में, ओके, थोड़ा करेक्ट कर लेना आप इसको, ठीक है। तो केन रिवर जब तक यमुना लेवल तक नहीं पहुंचेगी तब तक पानी डाइवर्ट नहीं किया जाएगा। तो अगर मानसून के अलावा बाकी सीजन में, तो अब मानसून तो केवल 4 महीने का है, तो बाकी केसेज में क्या हो गया फिर तो पूरे साल बंद ही रहेगा वो प्रोजेक्ट। तो देखो इस तरीके के प्रोजेक्ट को कंस्ट्रक्ट करने से पहले सारे एस्पेक्ट्स को देखना ज़रूरी है। फॉरेस्ट एरिया कितना सबमर्ज हो रहा है, इकोसिस्टम में कितनी परेशानियाँ आ रही हैं, वो हमें कंसिडर करने की ज़रूरत है। जल्दबाजी कोई ऑप्शन नहीं होता है, ठीक है ना। तो वाइल्ड लाइफ के इंटरेस्ट पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखो, या फिर वहाँ पर जो लोग रह रहे हैं सोसाइटी पॉइंट ऑफ व्यू से भी देखो, उनको भी कहीं ना कहीं बहुत सारा नुकसान उठाना पड़ेगा। तो ये जल्दबाजी में प्रोजेक्ट नहीं करना चाहिए और इस प्रोजेक्ट के साथ साथ में दूसरे जो प्रोजेक्ट्स हैं उन पर भी कहीं ना कहीं यही कंसिडरेशन ध्यान में रखते हुए आगे बढ़ना चाहिए। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल है लेसन फ्रॉम टेकुलगुड़ा। मुद्दा आपको पता है ही कि अभी जो माओइस्ट लीडर एक बंदे को पकड़ने के लिए, जिसका नाम था माधवी हिदमा, इसको पकड़ने के लिए हमारी जो पूरा ग्रुप गए, सिक्योरिटी ग्रुप, लगभग 2000 सिक्योरिटी पर्सनल्स वहाँ पे गए, जिसमें CRPF, cobra commanders, local police, ये सब साथ में मिलकर के गए। हुआ क्या? हुआ ये कि अचानक से पहले तो इनको लालच दे दिया गया माओइस्ट के द्वारा और ये सिक्योरिटी पर्सनल्स वहाँ पर अचानक से पहुँच गए और पीछे से फिर बाद में गुरिल्ला वार का मतलब छुप करके फिर माओइस्ट ने अटैक किया। रिजल्ट क्या रहा? हमारे 22 सिक्योरिटी पर्सनल्स की लाइफ हमने खो दी, जो कि बहुत ही ज़्यादा प्रेशियस थी हमारे लिए। तो ये चीज़ कहीं ना कहीं एक चीज़ क्लियर ला के आ रही है कि हमारे सामने जो इंटरनल सिक्योरिटी का मुद्दा है, जिसमें तीन ज़्यादा इंपॉर्टेंटली हाईलाइटेड मुद्दे रहते हैं। एक तो ये कि कश्मीर में जो प्रॉक्सी वॉर चलता है, दूसरा कि जो सेपरेटिस्ट मूवमेंट चलता रहता है ना नॉर्थ ईस्ट के अंदर, कभी तो नागाल नागालैंड वाले ग्रेटर नागालिम की डिमांड करते हैं, कभी मिजोरम वाले अपनी मिजोरम की बात करते हैं कि हमें अलग से देश बनाना है। और तीसरा जो मुद्दा है इंटरनल सिक्योरिटी के लिए वो है जो नक्सल माओइस्ट इंसर्जेंसी है, ठीक है, जिसको हम लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म बोलते हैं, जो कि रेड कॉरिडोर वाले रीजन में प्रेवलेंट है। तो इन तीनों में सबसे ज़्यादा जो है ना वो चिंता का कारण बना हुआ है कौन सा? नक्सल माओइस्ट इंसर्जेंसी, क्योंकि कश्मीर वाले पर भी कहीं ना कहीं मोर और लेस कंट्रोल है और दूसरा नॉर्थ नॉर्थ ईस्ट में भी कहीं ना कहीं मोर और लेस कंट्रोल है। तो अभी ये चीज़ जो है ना रेड कॉरिडोर वाली, इस पर हमें ध्यान रखने की ज़रूरत है। अब सवाल बहुत सारे उठते हैं कि ये ऑपरेशन इतना बड़े स्केल पे लाया गया तो ये फेल क्यों हुआ? तो इनमें सबसे मेन सवाल तो ये था कि जो ऑपरेशन का कंडक्शन था उसमें ही बहुत सारी गड़बड़ियां हैं। देखो, सीआरपीएफ और बीएसएफ, ये दो इंपॉर्टेंट आप पैरामिलिट्री फोर्सेस की बात करो, अगर अभी इस पर्टिकुलर इस अटैक की बात करें तो इस अटैक में सीआरपीएफ के जो जवान गए, ये जवानों को ना तो प्रॉपर वे में ट्रेनिंग मिलती है। अच्छा, ट्रेनिंग मिल भी रही है तो इनको गाइड करने वाले जो ऑफिसर्स हैं वो कौन है जी? IPS officers. अब आईपीएस ऑफिसर्स को क्या प्रॉपर वे में, क्या कैंटोनमेंट में या फिर कहीं पर भी उनको ऐसी ट्रेनिंग मिलती है जिस तरीके के माहौल में उनको काम करना है, जिस तरीके के माहौल में उनको प्लान करना है? बेसिकली सीआरपीएफ बीएसएफ क्या है, ये पैरामिलिट्री फोर्सेज हैं जो कि मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स के अंडर आती हैं। अब इनकी अगर फंक्शनिंग को कंट्रोल करना, जो टॉप मैनेजमेंट है इनका, वो एडमिनिस्ट्रेशन से एसोसिएटेड लोगों से जो कि पब्लिक से डील करते हैं, उन लोगों का आप कनेक्शन रखोगे इनके साथ में, तो क्या वाकई में ट्राइबल बेल्ट जैसे एरिया में जहां पर बहुत ज़्यादा मुश्किलें हैं या फिर जहां पर आपको वार फुटेज, वार फुटिंग पे लड़ाई करनी हो, तो क्या उस जगह पे वो प्लान प्रॉपर कर पाएंगे? क्योंकि आईपीएस ऑफिसर्स के पास में प्लेटून या बटालियन एक्सपीरियंस थोड़े ना होता है, उन लोगों के पास में ये नॉलेज थोड़े ना होता है कि किस तरीके से प्लान किया जाता है एक किसी भी टारगेट को अचीव करने के लिए। इसके अलावा आप देखोगे ना कि ये जो करंट माओइस्ट मूवमेंट है इसके पीछे बहुत बड़े कारण हैं। इन कारणों में से एक तो पुअर गवर्नेंस, सरकार वहाँ पर बहुत कम फोकस कर रही है, ये डिटेल हम देख चुके हैं ऑलरेडी एक्सप्लेन पेज पे। साथ में डेवलपमेंट बहुत कम है, ट्राइबल बेल्ट है, और जो हायरार्की है स्टेट की वो बहुत ज़्यादा एक्सप्लॉइटेटिव है, शोषण करती है ट्राइबल लोगों की। तो इससे क्या हो गया, सोशो इकोनॉमिकली बैकवर्ड सेक्शन जो है वो अपने सर्वाइवल के लिए फिर हथियार ही उठाता है। 2005 में हमारे प्राइम मिनिस्टर मनमोहन सिंह जी ने कहा था कि लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म इंडिया की सिक्योरिटी के लिए सबसे बड़ा थ्रेट है। आज अगर जो हम हमारे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं ए के डोभाल और उनसे पहले जो सिक्योरिटी एडवाइज़र थे एम के नारायणन, दोनों के हिसाब से भी देखें तो दोनों की इंटेलिजेंस को भी ध्यान में रखते हुए अभी तक हम कंट्रोल नहीं कर पाए हैं लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को। तो एक तो क्या हो रहा है, ये जो कमियां हैं ये ठीक कर दी जाएं। दूसरी, ये जो सीनियर पुलिस ऑफिसर्स को आप मैनेजमेंट हाथ में पहुंचा देते हो, मतलब एक पैराशूट लैंड, लैंडिंग की जाती है, ऊपर से उतार दिया जाता है उनको कि हाँ भाई ठीक है अब तुम जा करके संभालो पैरामिलिट्री फोर्सेस को, जबकि उनको इस तरीके का एक्सपीरियंस ही नहीं है। तो ये जो ट्रेजेडी हुई है ना तेकुलगुड़ा में, तो बोले ये नॉर्मल है, ये रिपीट हो सकती है। तो अभी ज़रूरत किस चीज़ की है कि हमें इनको प्लान वे में, प्लान्ड वे में, जो, जो भी सुपरिटेंडेंट है, जो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने की हम बात करते हैं, बोलो उन पुलिस ऑफिसर्स को प्रॉपर ट्रेनिंग मिले तब जाकर के वो काम कर पाएंगे कि कैसे इस तरीके की जो ये मैनेस है लेफ्ट विंग एक्सट्रीमिज्म को, इसको कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये सॉरी स्टेट है ना हमारी कैपेसिटी बिल्डिंग की, ये बहुत ही ज़्यादा कंसर्निंग है, इसको हमें ध्यान रखना पड़ेगा इंटरनल सिक्योरिटी के लिए। मतलब दुश्मन अटैक हम पे करे उससे ज़्यादा तो मुश्किल तब बन जाती है कि हम दुश्मन के लिए तैयार ही ना हो प्रॉपरली, समझ गए। तो हमें तैयारी तो अच्छे से करनी पड़ेगी ना, नहीं तो फिर इसी तरीके से हमारी जो लाइव्स है इंपॉर्टेंट जो सिक्योरिटी पर्सनल्स हम उनको यूं ही खोते रहेंगे, ये कोई ठीक बात भी नहीं है। आगे चलते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल है बियॉन्ड कॉपी पेस्ट। आर्टिकल को आप कनेक्ट कर सकते हैं एजुकेशन से रिलेटेड। देखो कोविड नाइन्टीन ने पिछले साल हाल सबके ख़राब किए और स्टूडेंट्स पहुंच गए ऑनलाइन और ऑनलाइन ही एग्ज़ाम देने लग गए। तो देखो सबसे बड़ी जो विडम्बना थी वो क्या कि एक तो ये कि क्वेश्चन पेपर को सेट करना टीचर्स के लिए बहुत मुश्किल हो गया कि कितना डिफिकल्ट पेपर बनाया जा सकता है, क्योंकि बच्चे तो घर पे बैठे हैं। अब घर पे बैठ करके ऑनलाइन अगर कोई एग्ज़ाम देगा तो वो तो चीटिंग भी तो कर ही सकता है इंटरनेट से, कोई दूसरा भी हेल्प कर सकता है, और दो बच्चे एक साथ बैठ करके एक दूसरे का भी कॉपी कर सकते हैं आंसर। तो वहाँ पर जो इवेल्युएशन होगा तो ये एक बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक टास्क हुई कि नहीं, कि मार्क्स किसको ज़्यादा देना है किसको कम देना है, क्या लेवल हो, क्या क्वालिटी पे ध्यान दे या क्वांटिटी पे ध्यान दे, क्या मैटर होना चाहिए। और इंटरनेट, इंटरनेट को आप भाई अपनी लाइफ से आप बिल्कुल दूर कर ही नहीं सकते हो। तो ये चीज़ें जो हैं बहुत ज़्यादा मुश्किल हो गई है। और आज सिस्टम कैसा है हमारा फ्रेजाइल स्कोरिंग सिस्टम कि हर जगह पे परसेंट किसकी आ रही है ज़्यादा। इवन UPSC में भी आप देखते हो रैंक यही कंडक्ट होती है कि क्वालिटी क्या है, दैट डजेंट मैटर, स्कोर कितना आ रहा है वो वाली बात है। पर हाँ, फिर भी इंटरव्यूज़ में इनमें हम देखते हैं क्वालिटी चेक होता है। बट हम बात कर रहे हैं अभी स्कूलिंग की बात कर रहे हैं, स्कूल के जो स्टूडेंट्स हैं, तो इन्होंने जो कुछ भी लूप होल्स निकाले हैं वो कहीं ना कहीं एक फैकल्टी के लिए, एक टीचर के लिए बहुत मुश्किलों का कारण भी बन रहे हैं। आज अगर हमें चेक करने की ज़रूरत है ना, तो अब क्वांटिटी के बजाय आंसर कितना लंबा लिखा है उसकी बजाय, क्योंकि कॉपी पेस्ट करने में कोई इशू नहीं है। इधर इंटरनेट का एक वेब पेज खोला, इधर से कॉपी उठाई, इधर से कॉपी किया और उठा करके वहाँ पर आंसर पेस्ट कर दिया, हो गया आंसर सही। तो ऐसे तो काम नहीं चलेगा ना। ऐसे तो बच्चे ने क्या सीखा, उसने इनकलकेट कितना किया उस नॉलेज को, खुद को कितना ज़्यादा एक तरीके से उस नॉलेज के बेसिस पे अपग्रेड किया, ग्रास्पिंग पावर कितनी है, कितना उस नॉलेज का रिफ्लेक्शन आ रहा है बिहेवियर के ऊपर, और आइडियाज़ और कॉन्सेप्ट को कितना लर्न कर पाया एक स्टूडेंट। ये चीज़ें कहीं ना कहीं मिस हो रही हैं आज ये ऑनलाइन जो प्लेटफॉर्म क्रिएट हो चुके हैं। देखो, रोट लर्निंग की प्रॉब्लम तो हम पहले ही जानते हैं कि रट रट करके पास हो जाना, वन नाइट पेपर फाइट वाला कॉन, कॉन, आपने कॉन्सेप्ट सुना होगा। तो हमें रोट लर्निंग की बजाय एक ऐसी लर्निंग सिस्टम पे काम करने की ज़रूरत है जहां पर क्वालिटी पे ध्यान दें, क्वांटिटी की बजाय क्वालिटी पर ध्यान दें। और उससे क्या होगा कि जब भी लर्न किया हुआ नॉलेज को रिप्रोड्यूस करने की बात आएगी ना, तो उस टाइम पे बच्चा कॉन्फिडेंट फील करे, विद कॉन्फिडेंस रिप्रोड्यूस कर सके। ये देखो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। दूसरा, लैंग्वेजेस को आर्टिकुलेट करना, कि एक तो रटी हुई चीज़ को आप एज इट इज़ छापो, एक आपने समझी हुई चीज़ है तो आप अपनी लैंग्वेज में लिखोगे, तो वो वाली बात होनी चाहिए कि आप अपनी लैंग्वेज में आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस करो। यही चीज़ आपको भी करनी चाहिए, क्योंकि सेम आंसर नहीं हो सकता दो जनों का, और जितना क्रिएटिव आपका आंसर होगा ना, उतने ही ज़्यादा मार्क्स ऑटोमेटिकली फिर टीचर देने में अपने आप ही बाउंड हो जाता है कि हाँ, इसने क्वालिटी पे ध्यान दिया ना कि क्वांटिटी पे। आप भी देखा करो कि आंसर राइटिंग के टाइम पे जब हम एकदम नीट एंड क्लीन वे में, देखो राइटिंग अच्छी है या बुरी वो एक बा, बात अलग है, बट आप लिखो तो वो तो कम से कम एक क्लियर मेंशन होना चाहिए ना कि हाँ ये पैराग्राफ यहाँ पे ख़त्म हो गया, दूसरा यहाँ से शुरू हो रहा है, ये डायग्राम यहाँ पे बना दिया, यहाँ पे बुलेट पॉइंट है, यहाँ पर कंक्लूजन दे दिया। ये सारी चीज़ें अगर आप लिखते हो तो उसका ऑटोमेटिकली क्वालिटी इंप्रूव होती है और उसका आंसर फिर आपको क्या होगा, मार्क्स ऑटोमेटिकली अच्छे मिलते हैं। जो अभी क्वांटिटी को ध्यान में रख करके काम किया जा रहा है ना, उसकी बजाय क्वालिटी पे ध्यान देना चाहिए। एक बच्चे को इस तरीके के टूल देने चाहिए जिससे कि वो पढ़े, सोचे और खुद की लाइफ में आर्टिकुलेट करे, समझे, फिर बाद में आंसर लिखे, बजाय इसके कि केवल रटा और रटी हुई चीज़ को छाप दिया। ये नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो Discussion यहीं खत्म है। Thank you very much for watching this video.